Hello and welcome you all to beat the street. आज हम आपके लिए लाए हैं एक विशेष टॉपिक जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, आज हम बात करने वाले हैं life insurance के बारे में। काफ़ी बड़ा डिसीजन इन्वॉल्व होता है जब भी आप अपने पर्सनल फाइनेंस के बारे में सोचते हैं या ऐसे टॉपिक्स के बारे में सोचते हैं जिसमें इंश्योरेंस शामिल हो, म्यूचुअल फंड शामिल हो या स्टॉक शामिल हो, क्योंकि उसमें बहुत बड़ा आपका जो जीवन की कमाई है वो इन्वॉल्व होती है। तो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि किस तरीके से आप life insurance के बारे में अपने डिसीजन को एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन में कन्वर्ट कर सकते हैं। After watching this short video, I think you will be in a better, better position to understand the life insurance और आपको कब परचेज करना चाहिए, कब आपको इसको देखना चाहिए और इसके बारे में सोचना भी चाहिए। तो आज हम इस वीडियो में सबसे पहले बताएंगे कि life insurance और term insurance होता क्या है, what are, what is the type of life insurance और term insurance you should have and when you should have. और इसके अलावा थिंग्स जो आपको चेक करनी चाहिए अगर आप भी, uh, कभी बाइंग पॉलिसी के बारे में आप सोच रहे हैं, आपको बहुत सारे एजेंट्स मिलेंगे, बहुत सारी ऑनलाइन वेबसाइट मिलेगी, तो आपको किस तरीके से क्या-क्या चीज़ें उस टाइम देखनी चाहिए। तो आज हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं about the life insurance part. सबसे पहले आ जाते हैं life insurance में कि life insurance को क्या बोला जाता है, इसके पीछे इसका, इसकी अगर हम डेफिनेशन देखें तो प्योर प्योर अगर डेफिनेशन देखते हैं तो it is a financial replacement of your earning in case of death. मतलब कि अगर आपकी डेथ हो जाती है और आप कमाते हुए आदमी हैं तो आपको ये पूरी तरह से फाइनेंशियली रिप्लेस करने की कैपेसिटी रखता है, उसे बोलते हैं life insurance. तो सबसे पहले इसको और डीप डाउन अगर हम उसको और, इसको स्प्लिट करें तो सबसे पहला होता है फाइनेंशियल रिप्लेसमेंट। फाइनेंशियल रिप्लेसमेंट मतलब कि अगर आप जितना कमा पा रहे हैं उतना ही कोई और आपको लाके दे, उसे बोला जाता है फाइनेंशियल रिप्लेसमेंट। मतलब आप जितना कमाते हैं, आपकी जो अर्निंग कैपेबिलिटी है उसको कोई और रिप्लेस कर दे। और साथ ही साथ इन केस ऑफ डेथ, मतलब आपकी अगर मृत्यु हो जाएगी तो आपको किस तरह से फाइनेंशियली रिप्लेस किया जाए, उसे बोला जाता है life insurance. तो इसको और अगर हमको ढंग से समझना है तो उसके लिए हम समझते हैं कि इसको बाय किसको करना चाहिए। तो आपको बहुत सारे जने आपको एग्जांपल देते होंगे कि एटीसी में आपको डिडक्शन मिल जाता है 1.5 लाख का, तो आपको इसको बाय कर लेना चाहिए। बट सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक मिथ है, और अगर आपको, आप एक इंडिया के पर्सन हैं और आप इंडिया में अगर आप सोचते हैं, समझते हैं, तो I think tax saving is should not be the purpose. आपका टैक्स सेविंग कभी भी पर्पज नहीं होना चाहिए, क्योंकि life insurance कब किया जाना चाहिए वो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप जब घर में आप कमाने वाले इंसान हैं, आप पे कई लोग डिपेंडेंट है, तभी आपको life insurance के बारे में सोचना चाहिए। पहली चीज़, मतलब आप समझ लीजिए कि आप अगर एक 20 साल के बच्चे हैं जिसने कॉलेज में भी जाना स्टार्ट किया तो life insurance की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। दूसरी चीज़, अगर आप 22 साल के हो गए, अब आप कमाना स्टार्ट कर दिया आपने, आप महीने के 1 लाख रुपए कमा रहे हैं, तब और आपके ऊपर कई लोग डिपेंडेंट है, आपके, आपके पेरेंट्स आप पे डिपेंडेंट है, आपके, आपके अगर आपके कोई चाइल्ड हो गया तो आपके चाइल्ड अगर कोई डिपेंडेंट है तो आप इसके बारे में सोचें, अदरवाइज यहाँ पे आपको कोई सोचने की ज़रूरत नहीं है, पहली चीज़ तो। तो आपको अगर आप 25 साल के भी हैं, अगर आपके ऊपर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है तो आपको आपको LIFE INSURANCE लेने की ज़रूरत नहीं है। टैक्स सेविंग के लिए LIFE INSURANCE लेने की ज़रूरत नहीं है। और अब जब आप पे कोई डिपेंडेंसी आ जाती है, मतलब कि आपकी मान लो कि आपकी शादी हो गई है, अब आप अब आप पे कोई डिपेंडेंट है, आपकी वाइफ आप पे डिपेंडेंट है या आपके बच्चे आप पे डिपेंडेंट है या आपके पेरेंट्स आप पे डिपेंडेंट है, मतलब कि उनकी तबीयत खराब रहती है, तो आपको LIFE INSURANCE के बारे में सोचना चाहिए। क्योंकि आपको फाइनेंशियली रिप्लेस करने के लिए, क्योंकि आपके पीछे अगर तीन जन हैं तो आपको अगर आपकी मृत्यु हो जाती है तो आपको कोई फाइनेंशियली रिप्लेस करने वाला बंदा चाहिए जो उन तीनों की हेल्प कर सके, सबसे पहली बात। तो अब आपको समझ में आ गया कि आपको लाइफ में डिसाइड कब करना है कि LIFE INSURANCE लेना चाहिए, जब आपके ऊपर आपके पीछे दो तीन जन आप पे डिपेंडेंट हो, एक जना भी डिपेंडेंट हो चाहे तो, तो अब तब आपको LIFE INSURANCE लेना चाहिए। तो I think ये आपका क्लियर हो गया होगा कि आपको 20 में लेना है, सबके लिए अलग अलग डिपेंडेंट कर सकता है, कोई किसी को 20 साल में भी किसी के ऊपर डिपेंडेंसी होगी, किसी की 22 साल में होगी, किसी के 25 साल में होगी। तो जब आप कमाने लग जाएँ और आप पे डिपेंडेंसी आ जाए तो आपको ये दो चीज़ें आप पे जब चेक हो जाएगी तो आपको यहाँ पर LIFE INSURANCE के बारे में सोचना है। Okay, I think I am clear. अब आपको क्या देखना है, जब भी आप पॉलिसी ले रहे हैं तो ये तो हो गया आपको when to buy, but अब आपको पॉलिसी लेते टाइम क्या क्या चीज़ें होती है जो आपको दिमाग में समझनी ज़रूरी है, थिंग्स टू चेक। सबसे पहला होगा कि टेन्योर कितने साल का लें। तो टेन्योर आपको लेना है कि मान लीजिए आप तीस साल के हैं, तीस साल तक आप पे कोई डिपेंडेंसी नहीं है, तीस साल के बाद आपको लगता है कि आपकी शादी हो गई पच्चीस साल अट्ठाईस साल में और उसके बाद एक साल बाद आपका बच्चा हो गया, तो आप मान लीजिए इकतीस साल में अगर आपका एक चिल्ड्रन होता है, आप सोचते हैं अब आपको पॉलिसी लेनी है, तो आपको सोचना किस तरीके से टेन्योर किस हिसाब से लें कि आपको लेना चाहिए ऑन एन एवरेज मेरे हिसाब से एक आदमी को सिक्सटी फाइव ईयर का आ, लेना चाहिए, और कोई कोई आपका इसमें सेवेंटी और सेवेंटी फाइव वेरी कर सकता है, वो मैं आपको बताता हूँ कैसे। सिक्सटी फाइव का आपका टेन्योर होना, जो पॉलिसी का जो टेन्योर है वो सिक्सटी फाइव ईयर्स, मतलब आपकी उम्र जब सिक्सटी फाइव की होगी तब तक आपको कोई भी डेथ हो जाती है, जैसे आपने तीस साल में ली और तीस से थर्टी फाइव सिक्सटी फाइव ईयर तक आपकी कभी भी बीच में डेथ हो जाती है, तो आपका जितना भी आपका पॉलिसी अमाउंट होगा, मान लीजिए कि आपने एक करोड़ का करवाया तो एक करोड़ का अमाउंट आपकी आपको फैमिली को मिल जाएगा। ओके, पहली चीज़ ये होगी। अब दूसरी चीज़ क्या है कि अब सिक्सटी फाइव क्यों लेना चाहिए, सेवेंटी सेवेंटी फाइव क्यों नहीं लेना चाहिए, वो सबसे पहले समझो। सबसे पहली बात कि आपको, आप अगर कमाते तो आप कब तक कमाते, मान लीजिए आप सिक्सटी फाइव ईयर्स के होते तब तक कमाते, क्योंकि आपने तीस साल में आपके अगर चिल्ड्रन हो गया है तो वो, वो भी तो पैंतीस साल का हो जाएगा जब तक, जब आप सिक्सटी फाइव के होंगे तब भी तो वो भी तो पैंतीस साल का हो जाएगा, तो आपकी जगह मतलब वो भी तो कमाने लग जाएगा ना। क्योंकि अगर आप जितनी बड़ी पॉलिसी लेंगे आपका प्रीमियम जो होगा वो उतना ही स्ट्रेच होता जाएगा, उतना ही बढ़ता जाएगा। तो वो आपको उस तरीके से भी सोचना होगा कि आपको प्रीमियम भी ज़्यादा नहीं देना है, और आप अगर जैसे एटी ईयर्स का लोगे तो आपको एटी ईयर्स तक फिर पेमेंट करना होगा। आप चाहें तो उसको कम, आपका जो पेमेंट टाइम है उसको कम कर सकते हो, बट आपका प्रीमियम फिर उसके हिसाब से बढ़ता जाएगा उस टाइम में। जैसे आपने मान लिया कि आपको सिक्सटी फाइव ईयर्स का चाहिए, बट आपको पेमेंट करना है मेरे को तीस से चालीस साल की उम्र तक ही पेमेंट करना है, इन दैट केस आप उसका पेमेंट कर सकते हो, बट आपकी जो कॉस्ट होगी वो आपकी बढ़ जाएगी। मान लीजिए कि आपका पेमेंट आ रहा था पहले महीने का वन थाउजेंड का, आप क्या चाहते हो कि मैं तो दस साल में ही सारा पेमेंट करना चाहता हूँ, पर मेरी जो कवरेज है वो सिक्सटी फाइव ईयर्स की होनी चाहिए, तो ये बढ़ के दो हज़ार हो जाएगा। तो ये आपको अभी बहुत अफेक्ट करेगा, क्योंकि आपके जब हाथ में इन हैंड पैसा होना चाहिए, जब आपके पास पैसा नहीं होगा तो it will affect you financially. तो आपको सोचना इस हिसाब से है कि आपको पेमेंट करना है ओवर स्ट्रेचिंग, आपको उस हिसाब से स्ट्रेच करना है कि मेरे को सिक्सटी फाइव ईयर्स तक अगर मैं जिंदा रहता हूँ तो किस तरह से पेमेंट होता। सिक्सटी फाइव ईयर्स इसलिए बताया क्योंकि अगर आपका एक या दो चिल्ड्रन होते हैं, अगर आपके एक या दो चिल्ड्रन होते हैं तो वो तब तक सिक्सटी फाइव ईयर्स तक वो खुद भी स्टेबल हो जाएंगे, उनकी खुद की भी नौकरी लग चुकी होगी। तो आई थिंक आपको सिक्सटी फाइव ईयर्स या सेवेंटी ईयर्स लेना चाहिए मेरे हिसाब से ऑन एन इफेक्टिव। और हमारे इंडिया की अगर हम जनरली देखें कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितनी होती है तो सिक्सटी फाइव सेवेंटी ईयर्स तक मानी जाती है। और अगर आ, उसके बाद आपके बच्चे वैसे ही कमाने लग जाएंगे तो आपको उस पर उसके मतलब उसके बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप फिर आपकी डिपेंडेंसी हट जाएगी और आपके बच्चों पे नीचे डिपेंडेंसी आ जाएगी। तो आई डोंट थिंक तब यहाँ पे ज़्यादा कुछ अफेक्ट होगा। दूसरी चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है वो है वो है अमाउंट। अमाउंट कैसे कैलकुलेट करें कि एक करोड़ का लें, दो करोड़ का लें, ढाई करोड़ का लें, तीन करोड़ का लें। तो उसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है। अगर आप ये फॉर्मूला आप अपना कैलकुलेट कर सकते हैं कि हर बंदे पे वेरी करेगा यहाँ पे कि आपका मंथली एक्सपेंस कितना होता है। मंथली एक्सपेंस इंटू ट्वेल्व करेंगे तो ईयरली एक्सपेंस आ जाएगा। ईयरली एक्सपेंस को आपको फिफ्टी टाइम से मल्टीप्लाई करना है कि आप अगर मर जाते हो तो पचास साल तक का जितना भी अमाउंट होगा, मतलब पचास साल तक आ, उस खर्चे आप जो खर्चा करते हो, मंथली एक्सपेंस करते हो, उतना खर्चा आपका life insurance अगर आपकी डेथ होती है तो वो रिप्लेस कर पाए। ये एक जनरल फॉर्मूला आता है, इसको फिफ्टी टाइम्स या फोर्टी टाइम्स तक आप कर सकते हो। उसके हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको पॉलिसी कितनी लेनी है। तो उसमें अगर आपका एक करोड़ आ सकता है, दो करोड़ आ सकता है, डेढ़ करोड़ आ सकता है, तो जनरली एक करोड़ से दो करोड़ का अगर आप अभी लेने की सोच रहे हैं, दो हज़ार इक्कीस में आप सोच रहे हैं, तो मान लीजिए आपकी दस साल की दस साल की अगर आप दस लाख की आपकी दस लाख की आप पर दस लाख पर ईयर आप कमाते हैं तो आपका मंथली एक्सपेंस आप उस हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपका कितना मंथली एक्सपेंस होता है। मान लीजिए पाँच लाख का आपका मंथली एक्सपेंस होता है तो पाँच लाख पाँच लाख मतलब आपके पूरे साल में ईयरली एक्सपेंस की बात करूँ, पाँच लाख का आपका ईयरली एक्सपेंस होता है तो आप उसे पचास टाइम से मल्टीप्लाई कर सकते हैं तो वो आपका ढाई करोड़ के लमसम आ जाता है। तो आपके लिए फिर वो ढाई करोड़ रुपए आपका पॉलिसी अमाउंट हो जाएगा। उसी तरह आप फोर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो करोड़ आपका पॉलिसी अमाउंट हो जाएगा। और जितना बहुत बड़ा पॉलिसी अमाउंट होगा उतने ही ज़्यादा आपकी जो प्रीमियम की जो पर मंथ आपकी जो कैलकुलेशन है, यहाँ पर आप एनुअली लेते हो तो एनुअल कैलकुलेशन वो आपको देखनी होगी। तो जितना बड़ा पॉलिसी अमाउंट उतना बड़ा आपका प्रीमियम आपको जो पेमेंट करना पड़ेगा। तो ये दो चीज़ें आई थिंक आपके लिए क्लियर हो गई है कि आपको इसको किस तरह से कैलकुलेट करना है और आपको कब डिसाइड करना है आपकी पॉलिसी आपको कब लेनी है। तो आई थिंक आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि फिफ्टी टाइम्स और forty times into yearly expenses जो आपको आपके घर में, घर को चालू रखने के लिए करने पड़ते हैं। और ये आप सोच रहे होंगे कि आ, मतलब मैं मैं मेरी मृत्यु हो गई तो उसके बाद तो इन्फ्लेशन बढ़ता रहेगा। तो आपको ये भी देखना है कि आपका जो पॉलिसी अमाउंट होगा, जैसे आपने एक करोड़ की पॉलिसी ली तो वो आपको, आपके परिवार को जैसी आपकी डेथ होगी उसी दिन मिल जाएगी या मतलब थोड़े टाइम में मिल जाएगी। तो वो अगर वो चाहें तो अगर वो उसको एफ डी भी करवाते हैं या म्यूचुअल फंड में डालते हैं या स्टॉक्स में करते हैं और आप पाँच या छः परसेंट का भी एवरेज अगर उस पर इंटरेस्ट मिलता है तो भी वो अमाउंट आपकी इन्फ्लेशन एडजस्टेड वैल्यू के बराबर हो जाता है। तो I don't think आपको उस तरीके से सोचना चाहिए। अगर आप सोचते हैं तो आपका ये इसका आपका आंसर होगा कि वो अगर वो जो भी पैसा आएगा उसी दिन आ जाएगा, तो उसके बाद वो जो भी साल होगा उसका इन्फ्लेशन यहाँ पर इस एफडी या इसमें म्यूचुअल फंड में डाल के वो एडजस्ट कर सकते हैं। ये हो गया दूसरी बात। तीसरी बात आता है क्लेम सेटलमेंट रेशो आपको देखना है, जो कि आपकी कंपनी का 98 या 99% होता है। तो आप जिस भी पॉलिसी का देख रहे हैं उसमें आपको देखना है कि सबसे ज़्यादा हाईएस्ट जो क्लेम सेटलमेंट रेशो है वो किस कंपनी का है, क्योंकि अगर आपकी मान लीजिए डेथ होती है और उसमें कुछ भी थोड़ी सी एरर होती है, मतलब मान लीजिए कि कुछ भी ऐसा होता है कि थोड़ा सा डाउटफुल केस होता है, तो उसमें फिर क्लेम किस तरीके से दिया जाता है, जितना हाईएस्ट चांस होगा उस पर डिपेंड करेगा कि आपको क्लेम मिलता है या नहीं मिलता है। थोड़ा सा भी डाउटफुल केस हुआ तो वहाँ पे कहीं ना कहीं बहुत बार यहाँ पे इशू हो जाते हैं, जिसके कारण यहाँ पर क्लेम सेटलमेंट करने में थोड़ा प्रॉब्लम आती है। तीसरा आपको देखना है A U M, asset under management. ये क्या होता है, हर इंश्योरेंस पॉलिसी जितना जितना कवर करती है, मतलब कि जितना उनको पैसा मिल रहा है प्रीमियम से, या आप कह सकते हैं कि जितना कवरेज उनका ले रहे हैं वो, उसका असेट अंडर मैनेजमेंट निकलता है कि ये इतना पैसा इनके टोटल कंपनी को मिलता है, उसका ए यू एम निकलता है। जैसे म्यूचुअल फंड में ए यू एम होता है, वैसे ही इंश्योरेंस कंपनी में भी ए यू एम होता है। जितना जिसका ज़्यादा होगा, जिस कंपनी का जितना ज़्यादा होगा, उतना ही अच्छा माना जाता है कि उतनी ही कंपनी स्टेबल है। इसके साथ साथ सोल्वेंसी रेशो भी आप देख सकते हैं। सोल्वेंसी रेशो की मतलब कि मिनिमम 150 माना जाता है। जितना ज़्यादा सोल्वेंसी रेशो होगा उतनी ही ज़्यादा कंपनी है कि कंपनी सॉल्वेंट है, कि वो कभी भी ऐसा नहीं हो सकता है कि कंपनी ही डिफॉल्ट कर दे, इंश्योरेंस कंपनी ही डिफॉल्ट कर दे, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी ने डिफॉल्ट कर दिया, मान लिया आपकी डेथ होगी, उसके बाद इंश्योरेंस कंपनी ने डिफॉल्ट कर दिया, देन उसका कोई मतलब नहीं रहेगा उस पॉलिसी का, क्योंकि वो अगर पेमेंट नहीं कर पाई। वैसे तो सारी इंश्योरेंस कंपनी को री इंश्योरेंस कराना जरूरी है और बहुत सारी टर्मिनोलॉजी होती है, but I think solvency ratio आपको देखना चाहिए जो मिनिमम 150 से ऊपर होना चाहिए, 150 से ज़्यादा ही होना चाहिए। 150 से 200 के बीच में जो भी हाईएस्ट आपको देखने को मिलता है सारी पॉलिसी को कंपेयर करने के बाद में, वो आपको सेलेक्ट करनी चाहिए। तो आप टेन्योर कैसे डिसाइड कर सकते हैं वो मैंने आपको बताया। अमाउंट भी आप डिसाइड कर सकते हैं fifty into yearly expense. Claim settlement ratio ninety eight ninety nine तक होना चाहिए। ए यू एम आपको बता दिया है कि एसेट अंडर मैनेजमेंट ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए। सोल्वेंसी रेशो 150 के पार होना चाहिए, क्योंकि ये मिनिमम लिमिट है, बाकी आप इंश्योरेंस का काम नहीं कर सकते हो इंडिया में, तो 150 तो होगा ही सबका, तो उसका आपको हाईएस्ट देखना है। अब आता है कि कोई एक चीज़ होती है जो आपसे लोग हाइड कर सकते हैं कि राइडर्स होते हैं, इसमें कुछ राइडर्स होते हैं, मतलब कि आप ऐसे कि क्रिटिकल इलनेस का राइडर ले सकते हो। जैसे आपके पॉलिसी का आया कि मंथली आपको प्रीमियम पाँच एक हज़ार का पेमेंट करना है, उसके ऊपर आप एड ऑन लेते हो कि मैं क्रिटिकल इलनेस में आ गया कि 19 या 20 ऐसी बीमारियां हैं जो क्रिटिकल इलनेस में कवर होती है, वो आपने उसका राइडर ले लिया, मतलब टॉपअप ले लिया। जैसे अपन पिज़्ज़ा खाने जाते हैं, वहाँ पे ऊपर हम टॉपअप डलाते हैं कि हमारा इसका टॉपिंग कर दो, तो इसी तरह यहाँ पर भी क्रिटिकल इलनेस हो गया, टर्मिनल इलनेस हो गया, उसका यहाँ पे टॉपअप लगता है। और उसके तहत क्या होता है आपको कि क्रिटिकल इलनेस की अगर कोई भी बीमारी हो जाती है तो जैसे ही वो डायग्नोज होगी तो वो आपको जैसे बिफोर डेथ है, जैसे ही आपकी डायग्नोजिंग होगी, जैसे ही डिटेक्शन होगा, तो आपको यहाँ पर उसके पहले ही पैसा मिल जाएगा कि अब आपको बता दिया कि जैसे छः महीने में आपकी डेथ होने वाली है, आठ महीने में डेथ होने वाली है, तो आपको आप चाहोगे कि ज़्यादा से ज़्यादा जो जो अच्छे से अच्छा उपाय है, मान लीजिए कैंसर है, तो वो कैंसर का उपाय आप अच्छे से अच्छी जगह कराना चाहोगे, आप आउट ऑफ इंडिया कराना चाहोगे, तो वो बीस लाख पच्चीस लाख आपको जो भी लगता है, तीस लाख तक वो आप यहाँ पर ले सकते हैं। और वो लेने के लिए टाइम आपको ये ध्यान रखना है कि वो आपका मेन पॉलिसी का पार्ट नहीं बनना चाहिए। मतलब आपने एक करोड़ की पॉलिसी दी, उन्होंने कहा हमने तीस लाख इसमें इंक्लूड कर दिया, तो आपको फिर बाद में सत्तर लाख ही आपके मेन पॉलिसी के बचेंगे, फिर आपकी डेथ हो जाती है तो आपको केवल सत्तर लाख मिलेंगे। तो ये आपको देखना है कि वो बिल्कुल सेपरेट होना चाहिए, मतलब राइडर बिल्कुल अलग होना चाहिए और आपकी जो मेन पॉलिसी होगी वो आपकी एक करोड़ की वो इंटैक्ट होनी चाहिए। तो ये आपको ज़रूरी इंपॉर्टेंट से यहाँ पर देखना होगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको जब भी इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हैं तब डिसाइड करनी है। और आपको इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमें उसके लिए इस व्हाट्सअप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आपको रिलेटेड टू म्यूचुअल फंड्स, तो हमारे अभी एक चल रहा है गिव अवे पार्टिसिपेशन, तो वो आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन करें। वहाँ पर आपको Telegram ग्रुप में आपको जाके BEAT THE STREET सर्च करना है। जैसे ही आप BEAT THE STREET सर्च करेंगे, जो पहला चैनल आएगा जिसमें सेवन थाउजेंड लोग जुड़े हुए हैं ऑलरेडी, वहाँ पर आप जाके कनेक्ट कर सकते हैं। और वहाँ पे आपको कुछ नहीं, गिव अवे सर्च करना है। जैसे गिव अवे सर्च करेंगे वहाँ पे हज़ार रुपये का गिव अवे आपको मिल सकता है अगर आप उस लिंक से म्यूचुअल फंड डाउनलोड करते हैं तो। तो this is all for this video. अगर life insurance से रिलेटेड आपको और चीज़ें पता करनी तो कमेंट सेक्शन में लिखें और बताएं कि आपको और इसमें क्या-क्या पॉइंट्स हैं जो और कवर करने चाहिए, साथ ही साथ और कौन सी इसी पर्सनल तरह फाइनेंस की वीडियो आपके लिए लानी चाहिए वो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि हम इसी तरह की और वीडियोज़ आपके लिए लेकर आ सकें। Thank you so much.